जय श्री राम। दोस्तों, जब किसी व्यक्ति की मैरिजेबल एज होती है, शादी की उम्र हो रही होती है, तो एक सवाल काफ़ी कॉमन है और जो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि वो पूछेगा ही, वो ये है कि मेरा जीवन साथी कैसा होगा। क्या उन्हें ये सवाल पूछना चाहिए? बिल्कुल पूछना चाहिए, जानने का अधिकार है। अगर आप कुंडली दिखा रहे हैं कि भाई मेरा life partner कैसा होगा, पर ये सवाल जब आप पूछते हैं तो उसके साथ ये भी पूछना चाहिए कि मेरा स्वभाव अपने जीवन साथी के साथ कैसा होगा। समझिएगा, ज्योतिष एक ऐसा विषय है जिसमें आप अपने स्वभाव के बारे में भी जान सकते हैं कि मैं किस प्रकार का व्यवहार अपने life partner के साथ करूँगा। और अगर मेरा ही नेचर खराब हो और तो जीवन साथी कितना ही अच्छा क्यों ना मिल जाए, मेरी मैरिड लाइफ अच्छी नहीं हो सकती, राइट? तो आज इसी बारे में बात करेंगे कि कैसे कुंडली में देखकर ये बताया जा सकता है कि आपका स्वभाव आपके life partner के प्रति कैसा है। तो और विलंब नहीं करते हैं, आरंभ करते हैं आज की यात्रा। विषय पर आने से पहले एक बात और इंपॉर्टेंट है। देखिए, हम सभी लोग अपने जीवन में कई चरित्र एक साथ जी रहे होते हैं। हम अपने माता-पिता के साथ अलग तरह का व्यवहार करते हैं, अपनी गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड के साथ अलग तरीके से रहते हैं और अपने ऑफिस में तो बिल्कुल ही अलग तरीके से रहते हैं, राइट? तो कहने का मतलब यह है कि हम एक ही जीवन में कई अलग-अलग कैरेक्टर साथ-साथ चला रहे होते हैं, जी रहे होते हैं। आज का जो विषय है वो ये बताएगा कि life partner के साथ आप कैसे रहने वाले हो। आपका जो स्वभाव दुनिया को दिख रहा है वो एक अलग चीज़ है, लेकिन आपका जो स्वभाव आपके life partner के साथ अकेले में है, उसको देखने के लिए आज के प्रिंसिपल हम मैं उसके ऊपर बात करने वाला हूँ। शुरुआत करेंगे कि life partner के बारे में कैसे देखा जाता है। जब life partner रिलेटेड सवाल पूछा जाता है तो एक सवाल काफ़ी कॉमन है कि ये बताइए कि पैसा कितना होगा, सामाजिक छवि कैसी होगी, सम्मान कितना उसको उसके जीवन में मिलेगा। निश्चित ही ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पेरेंट्स को पूछना भी चाहिए, जानने जानना भी चाहते हैं वो कि भाई आ, हमारी बच्ची या हमारा लड़का स्टेबल रहेगा कि नहीं लाइफ में। लेकिन इस सवाल से ज़्यादा ज़रूरी ये सवाल होता है कि उसका नेचर कैसा होगा। कई बार बहुत अच्छे घर में शादी होने के बाद, जहाँ पर आर्थिक रूप से आप संपन्न परिवार में जा रहे हैं, वहाँ पे सारी फैसिलिटीज़ है, एजुकेशनल बैकग्राउंड उन सबका अच्छा है, परंतु life partner का नेचर ऐसा है जिसकी वजह से आपकी वहाँ बन नहीं रही है, राइट? तो नेचर पहली प्रायोरिटी होनी चाहिए कि जिसके साथ हम अपना जीवन जीने जा रहे हैं उसका नेचर कैसा है, और दूसरे नंबर पे सामाजिक स्तर की बात आती है।
आने वाली सीरीज में हम इसको कवर भी करेंगे कि क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है, वो तो मैं आपके सामने अभी रख रहा हूँ, पर कैसे उसको देखा जाता है वो आने वाले वीडियोस में हम देखेंगे। क्या-क्या देखना चाहिए जब life partner के ट्रेट के बारे में बात कर रहे हो तो। सबसे पहले बहुत सी सिंपल सी बात है, सातवां घर विवाह का होता है, life partner का होता है, तो वहाँ पे कौन सा ग्रह बैठा है इसको सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी देनी चाहिए कि किस तरह का ग्रह सेवन्थ हाउस में है। उसके बाद ये देखना चाहिए कि सेवन्थ लॉर्ड जो सातवें घर का स्वामी है वो किस ग्रह के साथ बैठा है। कुंडली में वो जहां भी बैठा हो उसके साथ कौन है। इसके बाद तीसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है वो होता है सप्तमेश का नवांश। इससे मिलता जुलता ही आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है। ये सप्तमेश का नवांश क्या है कि भाई कुंडली में जो भी आपका सेवन्थ लॉर्ड है डी वन बर्थ चार्ट में, उसको डी नाइन में देखे कि वो कहाँ गया है। अभी बताऊंगा मैं इसके बारे में। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें जो मैरिड लाइफ में देखी जाती है, जैसे सप्तमेश किस राशि में गया है कुंडली में, सेवन्थ लॉर्ड किस राशि में है, शुक्र मंगल की कुंडली में क्या स्थिति है, वो कैसे म्यूचुअली प्लेस्ड है। उपपद और दारा कारक आपने सुना होगा, जैमिनी में ये दो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होते हैं जिससे मैरिड लाइफ का विचार किया जाता है। इसका क्या यूज़ है, जैसे मैंने कहा आने वाले वीडियो में करेंगे। एंड इसके अलावा सेवंथ पदा यानी कि सप्तम भाव का पद, ये भी एक तरह से निकाला जाता है, कैसे आता है वो भी हम आगे बात करेंगे। तो अब आज हम क्या बात करने वाले हैं? आज हम बात करने वाले हैं जैसे सप्तमेश का नवांश देखकर ये बताया जाता है कि आपके life partner का स्वभाव आपके साथ कैसा होगा, वैसे ही ये देखिए कि आपकी जन्म कुंडली का लग्नेश, आपकी कुंडली का लग्नेश डी नाइन में यानी नवांश कुंडली में किस राशि में गया है। इसकी बहुत अहम भूमिका होती है। पहले हम जानेंगे अलग-अलग राशियों में होने का उसका क्या फल है, फिर ये देखेंगे कि उसे अप्लाई करते वक्त किन बातों का ध्यान रखना है। आंख बंद करके कोई भी नियम मत लगाइएगा, चाहे कोई भी बता रहा हो, मैं हूं या कोई और। पहले उसकी जो क्या बोलते हैं उस नियम को अप्लाई करने के साथ-साथ जिन पॉइंट्स को आपने दिमाग में रखना है कि ये चीज़ भी देखनी है, वो उसका ध्यान रखना ज़रूरी हो जाता है। तो लास्ट में हम एक, अ, दो चार्ट लेंगे जिसके अंदर ये डिस्कस करेंगे इसको कैसे देखा जा सकता है। Let's start. मान लेते हैं आपकी कुंडली में लग्न का स्वामी नवांश में मेष में गया, राइट। एक एग्जाम्पल देता हूं, मान लीजिए आपका तुला लगन है। अब तुला लगन में लग्नाधिपति हो जाता है शुक्र, और शुक्र यदि डी नाइन यानी नवांश कुंडली में मेष न-, अ, राशि में हो तो ये प्रिंसिपल जो अभी मैं आपको दिखा रहा हूं वो आपके लिए है।
अगर होगा तो आपका नेचर में सबसे पहले बात होगी सुपर हीरो होने वाली। जहां भी ज़रूरत है मैं हेल्प कर दूं, मैं दूसरे की मदद कर दूं, चाहे उसमें कुछ अपनी तरफ से ही लग रहा हो, कोई दिक्कत नहीं है। हेल्पिंग हैंड जिसे हम बोलते हैं, उस तरह का आपका स्वभाव होता है, जो कि एक अच्छी बात है वैवाहिक जीवन में। इसके साथ साथ लिबरल रहना चाहते हैं, दबाव बर्दाश्त नहीं है मैरिड लाइफ में। अगर हमारे बीच नहीं बन रही है, बन भी रही है तो भी बहुत ज़्यादा अटैचमेंट, बहुत ज़्यादा you know दूसरे का आप, आपके ऊपर आज्ञा देना, दूसरे का आपको राह दिखाना आपको बर्दाश्त नहीं होता है और इस वजह से वैवाहिक जीवन में परेशानी भी आ सकती है। स्वाभिमान बहुत ऊंचा है, आ, नाक बहुत ऊंची है आपकी। सामने वाले के साथ अगर रह रहे हैं तो इक्वल टर्म पर रहेंगे, झुक के क्यों रहेंगे। तो ये टेंडेंसी बढ़ जाती है अगर मेष नवांश में आपका लग्नेश है तो। इसके साथ साथ लड़ते बहुत हैं लेकिन उतना ही प्यार भी करते हैं। कहने का मतलब ये है कि तकरार भी है, झगड़े भी हैं। जब साथ में जो बैठा हो वो कहे कि अलग हो जाओ, छोड़ो, अगर इतना ही ज़्यादा नहीं बन रही है तुम्हारी तो क्यों साथ में हो, तो अलग भी नहीं होना है, प्यार भी उतना ही है। इस तरह के ट्रेट देखने को मिलते हैं जब लग्नेश मेष नवांश में बैठा। अब जानते हैं लग्नेश अगर वृषभ नवांश में हो तो किस प्रकार का फल रहता है। जब लग्नेश वृष नवांश में हो तो आप बड़े सेलेक्टिव होते हैं। इन लोगों की शादियां थोड़ी लेट हो जाती है इसी वजह से, क्योंकि इन्हें चाहिए होता है परफेक्ट पार्टनर, बढ़िया चीज़ होनी चाहिए, हल्के फुल्के पे हम हाँ कैसे करते हैं। तो उस तरह का स्वभाव देखने को मिलता है। एक दूसरा, विश्वास अगर आप उनका अर्जित कर लें, यानी आपका कोई विश्वास अर्जित कर ले, मतलब life partner you know इतना ट्रस्टवर्दी हो, आप उसको विश्वास करते हो, तो उनसे ज़्यादा भाग्यशाली कोई नहीं हो सकता। मेरी बात समझिएगा। जल्दी से आपको विश्वास नहीं होता है किसी दूसरे बंदे पर, लेकिन अगर एक बार वो आपके वो ट्रस्ट सर्कल के अंदर आ गया तो फिर आप सब कुछ लौटाने को तैयार हैं। ये क्वालिटी आती है जब लग्नाधिपति वृषभ नवांश में हो। इसके बाद तर्कसंगत सलाह देने में आप एक्सपर्ट हैं, लॉजिकल एडवाइस देते हैं सामने वाले को, जिसकी जिससे कि वो अपनी लाइफ और बेहतर कर सके। किन बातों का ध्यान रखना है, जैसे मैंने कहा कि बहुत चयनात्मक होते हैं, बहुत ज़्यादा सेलेक्टिव होते हैं, तो life partner से ही उम्मीद ना रखें। आपका नेचर वैसा है वैसा रहे, लेकिन सामने वाले को लिबर्टी देना बनता है यहाँ। अब बात करते हैं मिथुन नवांश में यदि लग्नेश जाए तो क्या होगा। लग्नेश जब मिथुन मिथुन नवांश में जाता है तो आप एफर्ट करने वाले बंदे हैं, आप लिबरल थिंकिंग वाले हैं, खुले विचार वाले हैं, छोटी सोच नहीं है आपकी, ये दिखता है। बौद्धिक स्तर से आप धनी हैं, आपको आपको मज़ा आता है बात करके, डिबेट करके, किसी टॉपिक को अच्छे से डिस्कस करके, वो एक इसमें क्वालिटी देखने को मिलती है। सहज स्वभाव है आपका। सहज स्वभाव का मतलब है जब आप किसी के साथ बैठकर बात करते हैं तो उस व्यक्ति को ऐसा अनुभव होता है कि आप उसके काफ़ी करीबी हैं।
आप उस कला को जानते हैं कि अगर मैं किसी से बात करूं तो सामने वाला you know उसको ऐसा ना फील हो कि मैं कोई एलियन हूँ, कोई बाहर से आया हूँ या आ, मेरी बात उसको समझ नहीं आ रही है। तो कोशिश रहती है इन लोगों की और इस वजह से लोगों का विश्वास भी जल्दी अर्जित कर लेते हैं। प्रॉब्लम आपकी क्या है? दिग्भ्रमित होना। दूसरे को रास्ता दिखा रहे हैं, अपना रास्ता पता नहीं है। <laughs> स्कैटर्ड ब्रेन, यानी कि दूसरे को तो आप अच्छी ओपिनियन दे रहे हैं पर आप अपने ऊपर उसको अप्लाई नहीं करते हैं। एक और चीज़, विश्वास, विश्वसनीयता की कमी है आप में। इन लोगों को जहां अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल जाती है, या यूँ बोलो कि इन लोगों के बिगड़ने की संभावनाएं ज़्यादा होती हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो अच्छा, ये सीधा-सीधा नियम नहीं लगाना है, जैसे मैंने कहा कि किसी के चार्ट में मिथुन नवांश देखते ही आप ये बोल देंगे, उसके साथ जो पैरामीटर्स यूज़ करने हैं वो अभी हम इस बात करेंगे उसका वीडियो के एंड में उसके बारे में। तो अभी लेकिन आप यही समझिएगा कि दिग्भ्रमित, विश्वसनीयता की कमी होती है। अब जानते हैं कर्क नवांश में यदि आपका लग्नेश है तो क्या फल होगा। कर्क नवांश में यदि लग्नेश है तो बहुत आत्मीय स्वभाव है आपका। कहने का मतलब ये है कि बहुत अटैचमेंट, अपने life partner से लगाव, अपने life partner के लिए कुछ भी करने को तैयार है, इमोशनल होते हैं, ये क्वालिटी देखने को मिलती है। परिवार की कद्र करते हैं, पारिवारिक रिलेशनशिप की कद्र करते हैं। अगर आपने वैवाहिक जीवन अपना अच्छा करना है तो इस बात के ऊपर तो वैसे भी ध्यान देना ही चाहिए कि फैमिली टाइम आप कितना स्पेंड कर रहे हैं, क्वालिटी टाइम दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं। कमी क्या होती है? क्योंकि आप लोग अपना सर्वस्व सामने वाले को देने का प्रयास करते हैं तो उससे अपेक्षा भी यही करते हैं कि सामने वाला भी उतने ही प्यार से मुझे ग्रीट करे, उतना ही चीज़ मुझे दे। लेकिन जब वो नहीं मिलती है तो धीरे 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 करके फ्रस्ट्रेटेड, डिससेटिस्फाइड ये देखने को मिलता है। कहने का अर्थ यह है कि मान लीजिए जब इन लोगों की उम्र 40-45 के आसपास होने लगती है तो इन्हें लगता है कि हमारे वैवाहिक जीवन उतना अच्छा नहीं है या हमें वो नहीं मिला जो हम डिज़र्व करते थे। उसका एक कारण यह है क्योंकि जैसे मैंने कहा ये पूरी तरह डिवोटेड है अपने life partner के लिए और सामने वाला उससे थोड़ा भी कम करे तो वो कहीं ना कहीं मंद्र उग्रता रहती है, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। इसके लिए उपाय क्या कर सकते हैं, सुझाव क्या है? सुझाव यह है कि शुरुआत से ही यदि आपको किसी की कोई बात बुरी लग रही है तो जातक को बता दीजिए, जो आपकी अपेक्षाएं उनसे है वो उनके सामने शेयर कीजिए कि भाई मुझे ये चीज़ें आपसे चाहिए, इतना तो आपको करना ही होगा। अगर ये चीज़ें पहले डिस्कस हो जाती हैं तो फिर वैवाहिक जीवन में दिक्कतें कम आएंगी। तो वैसे कर्क नवांश में लग्नेश का जाना वैवाहिक जीवन के लिए अच्छा बताया गया है। अब बात करते हैं सिंह नवांश की।
यदि आपका सिंह नवांश है तो आप रिलेशनशिप को लेके काफ़ी ईमानदार हैं, जो हैं सामने हैं। अगर आपको अपने life partner से प्रॉब्लम है तो भी आप बताते, बताना चाहिए और बताएंगे। और आप वैल्यू करते हैं ऑनेस्टी की, जो चीज़ है सामने हो, खुले में हो तो अच्छा है। इसके बाद संपूर्ण समर्पण करते नहीं हैं, चाहते हैं कि सामने वाला करे, तो डिमांडिंग होते हैं, पॉजेसिव होते हैं कि भैया नहीं, मैंने you know अगर आप मेरे साथ हो तो सिर्फ मेरे साथ हो। तो ये जो अनडिवाइडेड अटेंशन का सीकर जो ये लोग होते हैं, इस वजह से कई बार वैवाहिक जीवन में परेशानी आती है, ये ध्यान रखिएगा। इसके अलावा आप अपना रास्ता स्वयं बनाते हैं। एक शब्द है स्वयंभू, अहम ब्रह्मास्मि। ऐसे शब्दों का इस्तेमाल या ऐसे शब्दों का जो कहते हैं ना, जो इसका लॉजिक है वो कहीं ना कहीं आप पर अप्लाई होता है। अ, इसको मैं थोड़ा और अच्छे से समझाता हूँ आपको। अगर सिंह नवांश में लग्नाधिपति जाता है तो स्वभाव में ये देखने में आया है कि आप सबके लिए करना चाहते हैं, अपने माता-पिता के लिए, बीवी के लिए, बच्चों के लिए। तो ये सब जगह पे आप चाहते हैं कि आप वहाँ पे मेन पोजीशन पर रहें, आप उनके लिए हेल्प करें, लेकिन इसके बदले में आपकी चाहत होती है कि सामने वाला उसको अप्रिशिएट करे, और जब वो अप्रिसिएशन नहीं मिलता है तो ये लोग बहुत ख़राब हो जाते हैं। तो यदि आपका सिंह नवांश में लग्नेश है तो थोड़ा इस स्वभाव पे कंट्रोल रखिएगा, करिए। वो कहते हैं ना, नेकी कर दरिया में डाल, अगर आप वो करते हैं तो बहुत बढ़िया है। सामने वालों से अपेक्षाएं कम रखिए, बेहतर रहेगा, वैवाहिक जीवन अच्छा चलेगा। अब बात करते हैं कर्क नव, आ, कन्या नवांश की। यदि लग्नेश कन्या नवांश में है तो देखने में यह आता है कि सेंस ऑफ ह्यूमर अच्छा होता है, विटी होते हैं, बातचीत में कैसे मजाक करना है, सामने वाले को कैसे इम्प्रेस करना है, मतलब एक सेंस ऑफ ह्यूमर बना के रखते हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। आ, बात करने का लहजा बहुत अच्छा होता है। इसके साथ साथ ये लोग हेल्पर्स होते हैं। हेल्पर्स कहने का मतलब है जब भी कभी आपके life partner को आपसे सलाह चाहिए हो कि यार मैं क्या करूं ज़िंदगी में, आगे कैसे बढ़ूं, या मुझे क्या निर्णय करना चाहिए, इस रिश्ते को कैसे निभाऊं, उस जगह पर आप जैसे लोग बहुत अच्छा you know result देते हैं। आपके पास एक सही सजेशन होता है अपने life partner के लिए कि आपको कैसे आगे बढ़ना चाहिए। ये क्वालिटी देखने में आती है जब लग्नेश कन्या नवांश में होता है। इसके साथ जो प्रॉब्लम है वो क्या है, आपके स्टैंडर्ड, आपकी एक्सपेक्टेशन सामने वाले से, you know आप खुद भी परफेक्ट रहना चाहते हैं इसलिए खुद से भी दुखी हैं।
मेरी बात समझिएगा, एक होता है ना कि आ, काम चलाने लायक काम नहीं करना है, काम अच्छा होना चाहिए, जो करेंगे बेहतर करेंगे, हल्का काम कैसे कर दें। इस टेंडेंसी की वजह से आप स्वयं भी दुखी रहते हैं और सामने वालों से भी यही अपेक्षा करते हैं कि वो उनका जो काम है एकदम परफेक्ट हो, और जब नहीं होता है तो वहाँ पे आपसी तनाव होता है। घर में छोटे-छोटे एग्जाम्पल है कि घर ऐसे ही होना चाहिए, स्टैंडर्ड, हाँ, घर ऐसे होते हैं। जब ला-, life partner वो ना करे, तौलिया कहीं ऐसी जगह रख दे जहाँ नहीं रखना चाहिए, या ऐसे और भी बहुत सारे एग्जाम्पल है लाइफ के, तो वहाँ पर परेशानियाँ आरंभ होती है। ये भी बौद्धिक स्तर से बहुत अच्छे होते हैं, मैं, जैसे मैंने परिहासयुक्त बुद्धि कहा, उसके अलावा, अ, माइंड भी बहुत अच्छा होता है और हेल्पिंग हैंड भी होते हैं। आगे बढ़ते हैं, तुला नवांश की बात करते हैं। लग्नेश जब तुला नवांश में हो, यानी काल पुरुष के सातवें नवांश में, तो ऐसे लोग सबके प्रिय होते हैं। ओपिनियन आपके बारे में अधिकतर लोगों की, सर्वप्रिय तो खैर you know ये टर्म मुझे लगता नहीं कि सब पर अप्लाई होती है। जब 100 लोग आपसे खुश हो रहे हैं तो एक दो होगा कोई जो आपसे नाराज़ भी होगा, तो आ, उसको तो आपको एक्सेप्ट भी करना होगा, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम आप लोगों के प्रिय होते हैं, लोग आपको पसंद करते हैं, आपके नेचर को पसंद करते हैं। इसके बाद बातचीत का आपका लहजा अद्भुत होता है, अपना बनाने वाला होता है, वो क्वालिटी इसमें देखने को मिलती है। ये जो शब्द है एक्यूटली सेंसिटिव इन कम्युनिकेशन, इसका क्या मतलब है? कम्युनिकेट करते वक्त बारीकी से उसको देखना, बारीकी से सामने वाले को समझना, उसके अनुरूप आचरण करना और सामने वाले को खुश कर देना, चाहे आप उससे खुश नहीं भी हो तब भी सामने वाले को ऐसे दिखाना कि आप उनसे बहुत प्रसन्न हैं। ये क्वालिटी अगर देखी जाती है तो वो तब ज़्यादा देखी जाती है जब लग्नेश मेष, अ, तुला नवांश में हो। इसके बाद एक जो बड़ी ड्रॉबैक इनमें है वो है ये देव से दानव में रूपांतरण। देखिए, जब एक व्यक्ति के पास दिमाग अच्छा हो, जब एक व्यक्ति बातचीत अच्छी करता हो, और अगर, अगर सामने वाला उसके साथ मिसबिहेव कर दे, तो ये उसको इतनी बुरी हालत दिखा सकते हैं जितना कि और कोई श-, इनको फिर शत्रु की ज़रूरत नहीं है। मैं समझाता हूँ मैं क्या कहना चाह रहा हूँ कि भाई कई बार क्या होता है, life partner बहुत अच्छे नेचर का है, आपकी उससे बहुत अच्छा वो अपनी तरफ से एफर्ट भी कर रहा है, सब लोग उसे पसंद भी कर रहे हैं, लेकिन आपने उसको ऐसी जगह पे हिट कर दिया है जो कि एक्सेप्टेबल नहीं है। उस केस में ये लोग जब दूसरा स्वरूप दिखाते हैं अपना, तो अच्छे अच्छे हिल जाते हैं। मैंने पर्सनली क्या देखा कि जिन लोगों का लग्नेश, अ, तुला नवांश में है, उनके केस में जो डाइवोर्स हुआ है, तो डाइवोर्स बड़ा ही पैथेटिक, परेशानी वाला, सामने वाले को पूरी तरह से टॉर्चर करके उसको, उसको दुखी करके लिया गया है।
म्यूचुअल यू नो कंसेंट से नहीं लिया गया। तो मेरा सुझाव ये है कि यदि आपका ये है तब तो जो है वो है, मतलब सामने वाला अगर परेशान करे तो एक शुरू से ही इस बात के बारे में ध्यान रखिएगा कि जब आप रूप बदलते हैं तो बहुत बुरे हो जाते हैं। आपने भी देखा होगा, अगर आप में से किसी का तुला नवांश है तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा कि जब सामने वाला गुस्सा दिलाता है या जब आप अपनी पर आते हैं तो फिर आपकी वाणी से क्या निकलता है और आप क्या-क्या करते हैं वो आप ही जानते हैं। तो इस चीज़ की परेशानी देखने को मिलती है।